Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे केमिस्ट्री के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन की, ठीक है, जो कि आपका इस बार सभी आपके जो एग्जाम हैं वो ऑब्जेक्टिव मोड में रहने वाले हैं, ठीक है। तो सभी ऑब्जेक्टिव हम यहाँ पर क्लियर करेंगे, एक से आठ यूनिट तक के सभी आपके जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है उनको हम डिस्कस करेंगे। तो आज हम बात करेंगे यूनिट फर्स्ट का, ठीक है, जिसमें हमने क्या पढ़ना है, कार्बोहाइड्रेट का रसायन, ठीक है, केमिस्ट्री ऑफ कार्बोहाइड्रेट। केवल कार्बोहाइड्रेट के बारे में हमें जानना है, क्या होते हैं, कहाँ से ड्राइव किए जाते हैं, मोनोमर होते हैं, डाइमर होते हैं, तो केवल इन्हीं को पढ़ना है, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट वीडियो रहने वाला है, ठीक है। इसमें हम लगभग 25 क्वेश्चन के आसपास डिस्कस करेंगे, तो सबको आपको अच्छे से पढ़ना है, देखना है, ठीक है। चलिए हम बात कर रहे हैं bsc और आपका सेकंड सेमेस्टर, और हम पढ़ रहे हैं केमिस्ट्री। चलिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, एक एक करके डिस्कस करेंगे और आप भी साथ में बोलेंगे कि आपने कुल कितने आंसर जो है सही किए हैं, ठीक है, आपको भी अपने आंसर लगाने हैं, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन कह रहा सभी शर्कराओं में सबसे मीठी शर्करा है, ठीक है। ये सभी आपकी क्या है, शर्कराएं हैं, ग्लूकोज और माल्टोज और फ्रक्टोज और आपका सुक्रोज, ठीक है। सभी क्या है आपकी शुगर्स हैं, लेकिन सबसे मीठी शुगर कौन सी, ये आपको बताना है इनमें से, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए आप, क्या हो जाएगा, ए बी सी और डी, ठीक है। सबसे मीठी शुगर आपकी कौन सी होती है ये आपको बताना है, ठीक है। तो फ्रक्टोज की अगर हम बात करें तो फ्रक्टोज क्या होता है, सबसे मीठी शुगर होता है, ठीक है। ये आपके फ्रूट्स में भी पाया जाता है, किसमें पाया जाता है, फलों में पाया जाता है, ठीक है। इसीलिए इसको फ्रूट शुगर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, फ्रूट शुगर के नाम से भी इसको जाना जाता है, ठीक है, फ्रूट शुगर के नाम से भी इसको जाना जाता है। और ये है क्या आपका मोनोमर है, मोनोसैकेराइड है या डाइसैकेराइड, ये देखना है, ठीक है। तो ये आपका क्या है, ये आपका एक मोनोसैकेराइड होता है। क्या होता है, मोनोसैकेराइड, ठीक है। क्या है आपका मोनोसैकेराइड है, ठीक है। कौन, फ्रक्टोज। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, सबसे मीठी शर्करा फ्रक्टोज, ठीक है। फलों में भी पाई जाती है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, फ्रूट शुगर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सेकंड का आंसर करेंगे। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है माल्टोज का जल अपघटन करने पर, किसका, माल्टोज का जल अपघटन होने पर क्या प्राप्त होता है, ठीक है। यानी कि इसका, इसको जल में डालेंगे तो क्या प्राप्त होगा ये आपको बताना है। ग्लूकोज मिलेगा या फ्रक्टोज मिलेगा या ग्लूकोज एवं फ्रक्टोज दोनों मिलेंगे या गैलेक्टोज मिलेगा, इनमें से क्या मिलेगा ये आपको बताना है। कब, जब आप माल्टोज का जल अपघटन करोगे तो, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्या हो जाएगा। माल्टोज की अगर हम बात करें तो ये आपका एक प्रकार का डाइसैकेराइड होता है। क्या होता है आपका, डाइसैकेराइड।
ठीक है, डाइसैकेराइड, ठीक है। सुक्रोज की तरह ये भी क्या है आपका एक प्रकार का डाइसैकेराइड है। इसका क्या करना है, जल अपघटन करना है, तो क्या प्राप्त होगा ये आपको बताना, ठीक है। तो इसके डाइसैकेराइड का जब जल अपघटन करेंगे तो क्या मिलेगा अभी, यहाँ से ग्लूकोज मिलेगा। क्या मिलेगा आपको, ग्लूकोज, ठीक है। क्या मिलेगा, ग्लूकोज, ठीक। चलिए तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए आंसर हो जाएगा, ठीक है, ग्लूकोज। थर्ड क्वेश्चन कह रहा है लैक्टोज का जल अपघटन करने पर प्राप्त होता है, किसका, अभी किसका था, माल्टोज का, अब किसका जल अपघटन करने आपको, लैक्टोज का जल अपघटन करने पर प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होगा, गैलेक्टोज मिलेगा या ग्लूकोज मिलेगा आपको, या ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज मिलेगा या फ्रक्टोज मिलेगा, ठीक है। तो आंसर कीजिए आपके हिसाब से कौन सा हो जाएगा, बाकी हम बता रहे हैं, ठीक है। तो ए बी सी डी में से कौन सा आंसर होगा आप आंसर करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड, तो भाई गैलो गैलेक्टोज भी आपका क्या है, एक प्रकार का डाइसैकेराइड है, ठीक है। क्या है आपका, एक प्रकार का डाइसैकेराइड है, जिससे क्या मिलता है आपको, ग्लूकोज एवं गैलेक्टोज। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी हो जाएगा, ठीक है। लैक्टोज का जल अपघटन कराने पर आपको क्या मिलता है, ग्लूकोज और गैलेक्टोज मिलता है, ठीक है। तो लैक्टोज आपका क्या है, डाइसैकेराइड है, किसकी तरह, माल्टोज की तरह, ठीक है। अब ये जो आपका ग्लूकोज और गैलेक्टोज है, इन दोनों का जो है फार्मूला फार्मूला सेम होता है, ठीक है। दोनों का फार्मूला कैसा होता है, सेम सेम फार्मूला, लेकिन स्ट्रक्चरल फार्मूला, ठीक है, इनका जो अरेंजमेंट होता है एटम्स का वो उसमें थोड़ा चेंजेस आ जाता है, ठीक है। क्या आ जाता है, तो यहाँ पर हम देखेंगे, ठीक है, यहाँ पर अगर हम बात करें C H O carbon carbon, इस तरह से आपके छह कार्बन लगे रहते हैं, ठीक है। कितने कार्बन लगे रहेंगे, छह कार्बन लगे रहेंगे दोनों में, ठीक है। तो एक में क्या होगा, एक में आपका सी एच ओ पाया जाएगा, ये किसकी बात है, ग्लूकोज की बात है, ठीक है। किसकी बात है, ग्लूकोज की, जिसमें पहले कार्बन पे आपका सी एच ओ ग्रुप लगा है, ठीक है। क्या लगा हुआ है आपका, सी एच ओ ग्रुप लगा हुआ है। केवल इसमें आपका थोड़ा साइड का ध्यान रखना है, ठीक है। ये आपका किधर लगा होगा, ये आपका लगा होगा राइट हैंड साइड पे, ठीक है। अब ये अगर आपका लेफ्ट हैंड साइड पे, ये अभी किधर है आपका लेफ्ट हैंड साइड पे, अगर आप इधर से देखोगे तो, और अगर ये आपका ऑक्सीजन इधर पहुंच जाता है राइट हैंड साइड पे, इसको अरेंज कर दिया जाता है कुछ इस तरह से ओ और एच, ठीक है। बाकी आपके छह कार्बन लगे रहेंगे। तो ये कंडीशन आपकी क्या कहलाती है, इसको हम कहते हैं लैक्टोज, गैलेक्टोज, ठीक है। क्या कहते हैं, गैलेक्टोज, ठीक है। तो ये क्या बन गया आपका गैलेक्टोज, ये क्या है आपका ग्लूकोज, ठीक है। तो इस तरह से आपको गैलेक्टोज और ग्लूकोज दोनों मिलते हैं कब, जब लैक्टोज का जल अपघटन कराते हैं तो, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। फोर्थ की अगर हम बात करें, कह रहा ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज है, ठीक है। क्या है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज है, क्या है, कैसे हैं, प्रकाशिक समावयवी है या क्रियात्मक समावयवी है या श्रृंखला समावयवी या स्थान समावयवी, ठीक है। ये किस तरह के आइसोमर हैं, ठीक है। ये मतलब ये क्या होते हैं, आइसोमर, ठीक है। समावयवी बोले तो।
आइसोमर, ठीक है। कैसे हैं? समावयवी, ठीक है, यानी कि इनका जो अवयव होगा वो कैसा होगा? समान होगा सभी के लिए, यानी कि स्ट्रक्चरल फार्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला सबका सेम होगा, ठीक है। आणविक सूत्र सबका कैसा रहेगा? आणविक सूत्र सब में सेम रहने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें संरचनात्मक सूत्र की तो उसमें अंतर आ जाएगा, ठीक है। तो वही क्या होगा आपका? प्रकाशिक समावयवता, श्रृंखला श्रृंखला और क्रियात्मक और स्थान आइसोमरी, ठीक है। इनमें से क्या हो जाएगा आपका आंसर? क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर करेंगे। चलिए, तो ये आपके होते हैं स्थान समावयवी, ठीक है। क्या हो जाएगा आंसर? आंसर आपका डी हो जाएगा। क्या होते हैं आपके? ग्लूकोज और फ्रक्टोज स्थान समावयवी होते हैं। कैसे होते हैं? स्थान समावयवी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ग्लूकोज की, ठीक है, किसकी? ग्लूकोज की, तो ग्लूकोज में पहले वाले कार्बन पे आपका सी एच ओ ग्रुप लगा रहता है कुछ इस तरह से, ठीक है। पहले वाले कार्बन पे किसकी बात कर रहे हैं हम? ग्लूकोज की, ठीक है। तो ये हो गया। फ्रक्टोज की अगर हम बात करें तो फ्रक्टोज में क्या होता है? पहले आपका सी एच टू ओ एच लगा रहेगा और दूसरे कार्बन पे सी डबल बॉन्ड ओ लगा रहता है, ठीक है। क्या लगा रहता है? सी डबल बॉन्ड ओ लगा रहता है, ठीक है, दूसरे वाले कार्बन पे। इसमें बाकी आपके छह कार्बन लगे रहते हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका? ये हो जाएगा आपका क्या है? Fructose, F R U C T O S E, ठीक है, फ्रक्टोज। तो यही इनमें क्या है भाई, स्थान सब स्थान का जो है अरेंजमेंट अलग अलग है। पहले में देखो फर्स्ट कार्बन पे आपका सी डबल बॉन्ड ओ लगा, दूसरे में आपका दूसरे कार्बन पे सी डबल बॉन्ड ओ लगा, ठीक है। तो यही है आपका पोजीशन, ठीक है, स्थान समावयवी या पोजिशनल आइसोमर जिसे कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज क्या है आपके? स्थान या पोजिशनल आइसोमर है, ठीक है। इनमें क्या है भाई, फर्स्ट कार्बन पे सी एच ओ ग्रुप लगा होगा कि इसमें ग्लूकोज में, और फ्रक्टोज में सेकंड कार्बन पे आपका सी डबल बॉन्ड ओ लगा रहेगा, ठीक है। कीटो ग्रुप की बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? चलिए, ग्लूकोज और क्या कह रहा है? ग्लूकोज और ग्लूकोज विलयन में पहचान करने वाला अभिकर्मक है। ग्लूकोज और ग्लूकोज के विलयन में, ठीक है, एक क्या होगा आपका केवल ग्लूकोज, दूसरा होगा आपका ग्लूकोज का विलयन, ठीक है। तो इनमें पहचान करने वाला कौन सा रिएजेंट है वो आपको बताना है। क्या आपका टॉलन अभिकर्मक होता है, या आपका बेनेडिक्ट विलयन होगा, या आयोडीन विलयन होता है, या फेहलिंग विलयन होता है। इनमें से कोई एक ऐसा है जो विभेद करता है किसमें? ग्लूकोज और ग्लूकोज विलयन में, ठीक है, इन दोनों की पहचान करता है। तो कौन सा होगा आपका रिएजेंट या अभिकर्मक, वो आपको बताना है। ए बी सी डी। आपका आंसर क्या होगा आप बताएंगे और हम अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर।
चलिए, तो ये क्या होता है आपका, इसकी अगर हम बात करें तो ये कौन सा आपका अभिकर्मक होता है, आयोडीन विलयन, ठीक है। क्या है आपका, आयोडीन विलयन है, जो किसको बताता है, ग्लूकोज और ग्लूकोज विलयन की पहचान करता है, ठीक है। कौन, आयोडीन विलयन आपका अभिकर्मक के रूप में यहाँ पर कार्य करता है, ठीक है। आयोडीन की विलयन की अगर हम बात करें तो ये क्या होता होता है आपका दो से सात परसेंट जो है जलीय अल्कोहल सॉल्यूशन हो होता है, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें आयोडीन के विलयन की तो ये दो से सात परसेंट तक आपका जलीय या आपका एल्कोहलीय, ठीक है, क्या होगा आपका एल्कोहलीय विलयन होता है, ठीक है। क्या होता है, जलीय या एल्कोहलीय विलयन, ठीक है। तो उसे हम क्या कहेंगे, आयोडीन विलयन कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं हम, आयोडीन विलयन कहते हैं, ठीक है। जलीय विलयन किसका होगा आपका, आयोडीन का होगा, ठीक है। तो क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका आयोडीन विलयन, ठीक है। दो से सात परसेंट क्या होगा उसमें, आयोडीन होगा, किसमें, जल में या अल्कोहल में, तो वो विलयन क्या कहलाएगा आपका, आयोडीन विलयन। जैसे कि आपने सुना होगा टिंचर, ठीक है, क्या उसी की तरह आपका आयोडीन विलयन होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका बी, ठीक है। आयोडीन विलयन विभेद करेगा किसमें, ग्लूकोज और ग्लूकोज विलयन में। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर सिक्स की, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म, ठीक है, कौन सा पेयर ऐसा है एक ही ओसाजोन बनाता है। इनमें से कोई एक पेयर या एक युग्म ऐसा है जो क्या बनाएगा, केवल एक ही प्रकार के ओसाजोन का फॉर्मेशन करेगा। क्या ग्लूकोज व लैक्टोज है, या ग्लूकोज व फ्रक्टोज है, या फ्रक्टोज व गैलेक्टोज है, या फ्रक्टोज व लैक्टोज है, ठीक है। कोई एक ठीक है, आप आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या हो जाएगा अकॉर्डिंग टू you. चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स का, ठीक है। चलिए, तो इसकी अगर हम बात करें तो ये क्या होगा आपका, फ्रक्टोज व गैलेक्टोज, ठीक है। क्या हो जाएगा आंसर आपका, सी हो जाएगा, फ्रक्टोज व गैलेक्टोज, ठीक है, जो कि आपके क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो ये एक ऐसा पेयर है जो क्या बनाते हैं, केवल एक ही ओसाजोन का फॉर्मेशन करते हैं। कौन, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सी। सेवन कह रहा है डीएनए में कौन सी पेंटोज शर्करा पाई जाती है या मिलती है, ठीक है। तो डीएनए में आपकी किस प्रकार की पेंटोज शर्करा मिलती है ये आपको बताना है। Long answer time, long answer type question जब हम पढ़ रहे थे तो वहाँ हमने इसको अच्छे से डिस्कस किया था कि डीएनए और आरएनए में कौन सी जो है शर्करा मिलती है, ठीक है। तो इन दोनों में डीएनए की अगर हम बात करें, डीएनए, तो डी से क्या होता है आपका, डीऑक्सी, क्या होता है, डीऑक्सीराइबोज, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, क्या हो गया? Nucleic acid. तो इसमें जो आपका राइबोज शर्करा क्या होती है आपकी राइबोज, लेकिन होगी कैसी? डीऑक्सी, ठीक है, डीऑक्सी किसमें? डीएनए में। तो शर्कराएं आपकी कैसी होती है? राइबोज शर्करा, जिसे हम पेंटोज शर्करा के नाम से जानते हैं, वो आपके डीएनए और आरएनए में दोनों में होती है। लेकिन यहाँ की अगर हम बात करें डीएनए की, तो डीएनए में होगी तो आपकी राइबोज शर्करा, ठीक है, जिसे हम पेंटोज शर्करा भी कहते हैं, लेकिन होगी कैसी वो? डीऑक्सीडाइज, ठीक है, यानी कि सेकंड कार्बन पे उसका लगा हुआ एक ऑक्सीजन हट जाता है, तो उसका क्या हो जाता है? डीऑक्सीजनेशन हो जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। तो कैसी होगी ये? डीऑक्सीराइबोज शर्करा होगी, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका? ए आंसर हो जाएगा, ठीक है। सुक्रोज नहीं होगा, राइबोज नहीं होगा, फ्रक्टोज नहीं होगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? डीऑक्सीराइबोज। क्वेश्चन नंबर एट, एट कह रहा है कार्बोहाइड्रेट जो दर्पण बनाने के काम आता है, ऐसा कौन सा कार्बोहाइड्रेट है जो दर्पण बनाने के काम में आता है, ठीक है। तो स्टार्च है या सुक्रोज है या आपका फ्रक्टोज है या आपका ग्लूकोज है, कोई एक ऐसा आपका कार्बोहाइड्रेट है जो किसके काम में आता है? दर्पण बनाने के काम में आता है। तो उसका आपको आंसर करना है कौन सा आपका हो जाएगा जो दर्पण बनाने में काम आता है, ठीक है। चलिए आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर एट का, क्या हो जाएगा? चलिए तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या हो जाएगा अभी? ग्लूकोज, ठीक है। ग्लूकोज आपका एक ऐसा कार्बोहाइड्रेट है जो दर्पण बनाने में काम आता है, ठीक है। किसमें काम आता है? दर्पण बनाने में काम आता है। क्वेश्चन नंबर नौ, ग्लूकोज एथेनॉल में बदलने वाला एंजाइम है, ठीक है। किसको? ग्लूकोज को, ठीक है, किसको? ग्लूकोज को किसमें कन्वर्ट कर दे? एथेनॉल में, ठीक है, किसमें? एथेनॉल में। ऐसा कौन सा एंजाइम है? क्या इन्वर्टेज एंजाइम है या आपका जाइमेज एंजाइम है या डाइस्टेज एंजाइम है या आपका इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा एंजाइम आएगा जो ग्लूकोज को एथेनॉल में कन्वर्ट कर दे, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर क्या हो जाएगा? चलिए आंसर करेंगे। चलिए तो ये होगा आपका जाइमेज एंजाइम। क्या होगा आपका? जाइमेज एंजाइम, जो किसमें कन्वर्ट कर देगा? एथेनॉल में। किसको? ग्लूकोज को, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ग्लूकोज की, ठीक है, ग्लूकोज, और यहाँ पर हमने क्या ले लिया? जाइमेज, ये आपका हो गया जाइमेज एंजाइम। ये किसमें कन्वर्ट कर देगा आपको? ये आपका एथेनॉल में, ठीक है, किसमें? C two H five O H में ये कन्वर्ट कर देगा, सी टू एच फाइव और ओ एच में आपका जो है ग्लूकोज को कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ग्लूकोज में आपके सिक्स कार्बन होते हैं, यहाँ पर कितने हैं? दो, तो क्या कर दो भाई, दो से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि दो आपके मॉलिक्यूल किसके बनेंगे, एथेनॉल के। फिर क्या बना, और आपका यहाँ पर CO2 का फॉर्मेशन भी हो जाएगा, ठीक है। क्या बन जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड भी बन जाएगी, ठीक है। तो दो चार और कार्बन ये हो गए और दो से गुणा आप यहाँ पर कर दो, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, दो मॉलिक्यूल एथेनॉल के बन जाएंगे और दो ही मॉलिक्यूल आपके कार्बन डाइऑक्साइड के बन जाएंगे, ठीक है। किसके द्वारा, कौन बना गई, जाइमेज एंजाइम। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी वाला आंसर जो है हो जाएगा, ठीक है। जाइमेज एंजाइम ग्लूकोज को एथेनॉल में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा डाइसैकेराइड है, ठीक है। सिंपल है, क्या है, निम्न में से कौन सा आपका डाइसैकेराइड है, तो ग्लूकोज है, नहीं है, फ्रक्टोज है, या जाइलोज है, या आपका सुक्रोज है। डाइसैकेराइड कौन सा है, बात करेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा, डाइसैकेराइड वाला, ठीक है। चलिए कार्बोहाइड्रेट में जब हमने लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन पढ़ा था सबसे पहले, तो मोनोसैकेराइड और डाइसैकेराइड को अच्छे से जाना था, तो इसमें आप आंसर करेंगे क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर। चलिए तो ये आपका मोनोसैकेराइड, ये भी मोनोसैकेराइड, ये भी आपका मोनोसैकेराइड होता है। तो डाइसैकेराइड क्या हो जाता है आपका, सुक्रोज, ठीक है, जो कि क्या देता है आपको, ग्लूकोज देता है और आपका फ्रक्टोज देता है, ठीक है। कब, जब इसका जल अपघटन किया जाता है, ठीक है। तो डाइसैकेराइड आपका क्या हो जाएगा, सुक्रोज हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है निम्न में कौन सा यौगिक परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन प्रदर्शित करेगा, नहीं करेगा, ठीक है। क्या, परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन प्रदर्शित नहीं करेगा, इनमें से ऐसा कौन सा है जो परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन प्रदर्शित नहीं करेगा? क्या आपका सुक्रोज है, या माल्टोज है, या ग्लूकोज है, या फ्रक्टोज है? तो इनमें से ऐसा कौन सा है जो परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन को प्रदर्शित नहीं करेगा? क्या आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर इलेवन का, आंसर करेंगे। चलिए तो इसकी अगर हम बात करें तो ये क्या हो जाएगा आपका, सुक्रोज हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका, सुक्रोज जो है ये आपका ध्रुवण घूर्णन को प्रदर्शित नहीं करता है, ठीक है, परिवर्ती यानी कि वेरिएबल, ठीक है। तो ये वेरिएबल ध्रुवण घूर्णन को प्रदर्शित नहीं करता है, क्योंकि इसमें क्या होता है आपका जो OH ग्रुप होता है वो स्ट्रांग हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है, ठीक है। क्या होता है इसमें जो आपका OH ग्रुप होता है वो स्ट्रांग हाइड्रोजन बॉन्ड को बना लेता है। हाइड्रोजन बॉन्ड किसके साथ में बना लेगा अभी, H2O के साथ में, ठीक है। किसके साथ, H2O के साथ ये क्या बना लेता है, स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्ड बना लेता है। सुक्रोज में आपका OH पाया जाता है, इसलिए ये क्या करता है, परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन को प्रदर्शित नहीं करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपका क्या हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, निम्न में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट प्रकृति में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, यानी कि जो आपका कोई एक नेचुरल कार्बोहाइड्रेट है जो प्रकृति में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, भरपूर मात्रा में पाया जाता है, वो क्या है? क्या ग्लूकोज है, या आपका फ्रक्टोज है, या आपका स्टार्च है, या आपका सेलुलोज है, ठीक है। कोई एक आंसर इसका सही है, आप करेंगे आंसर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का क्या हो जाएगा, जो प्रकृति में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है। तो अभी हमने सबसे पहले पढ़ा था फ्रूट शुगर के नाम से जाना जाने वाला क्या था आपका कार्बोहाइड्रेट, क्या हो गया? फ्रक्टोज, ठीक है, फ्रक्टोज, ठीक है, किसमें पाया जाता है? फ्रूट्स में भी पाया जाता है, इसलिए इसको फ्रूट शुगर के नाम से भी जानते हैं। तो प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला कार्बोहाइड्रेट क्या हो जाएगा आपका? फ्रक्टोज हो जाएगा, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है निम्न में सबसे मीठी शुगर है, ठीक है, क्या है? सबसे मीठी शुगर है, क्या ग्लूकोज है, या आपका माल्टोज है, या फ्रक्टोज है, या आपका सुक्रोज है, ठीक है। तो आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन का क्या हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर करेंगे, सबसे मीठी शुगर कौन सी है ये बताना है, ठीक है। तो वही फिर से क्या हो जाएगा? फ्रक्टोज शुगर, ठीक है, फ्रूट शुगर जो फलों में पाई जाती है, सबसे मीठी शुगर कहलाती है, क्या नाम हो जाएगा? फ्रक्टोज शुगर, ठीक है, फ्रूट शुगर के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जब ग्लूकोज ब्रोमीन जल से क्रिया करता है तो प्राप्त मुख्य उत्पाद होता है, ठीक है, कौन? जब ग्लूकोज की अपक्रिया किससे की जाती है? ब्रोमीन जल से, तो आपको क्या मिलेगा ये बताना है। क्या ग्लूकोनिक अम्ल मिलता है, या सैकरिक अम्ल मिलता है, या सार्बिटॉल मिलता है, या ग्लूकोज मिलेगा, ठीक है। मुख्य उत्पाद कौन सा होगा इनमें से वो आपको बताना है। तो आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का क्या हो जाएगा। चलिए आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसमें क्या मिलता है? ग्लूकोनिक अम्ल मिलता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ब्रोमीन के साथ अपक्रिया की जाती है तो मुख्य पदार्थ आपको क्या मिलता है? ग्लूकोनिक अम्ल मिलता है, ठीक है। क्या मिलता है भाई? ग्लूकोनिक अम्ल मिलता है, ठीक है। सी डबल ओ एच क्या हो जाता है इसका सूत्र? सी डबल ओ एच और सी एच ओ एच का आपका होल फोर रहने वाला है, ठीक है। C double O H, C H O H का होल फोर और आपका क्या होता है? सी डबल ओ एच, ठीक है। तो ये आपका क्या रहता है? सी डबल ओ एच, तो ये हो जाता है आपका ग्लूकोनिक अम्ल, ठीक है। क्या है आपका? ग्लूकोनिक अम्ल है जो कब मिलता है? ग्लूकोज की अपक्रिया किससे करनी है? ब्रोमीन वाटर के साथ करनी है, तो क्या मिलता है? ग्लूकोनिक अम्ल। आंसर क्या हो जाएगा आपका? ए हो जाएगा, ठीक है। और सूत्र क्या है आपका ग्लूकोनिक अम्ल का? C double O H single bond C O H का, सी एच ओ एच का, sorry, C double O H single bond C H O H का होल फोर और सी डबल ओ एच, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका? ग्लूकोनिक एसिड हो जाएगा, ठीक है, जो कि कब मिलेगा? जब ग्लूकोज की अपक्रिया ब्रोमीन वाटर के साथ करेंगे तब। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ठीक है, फिफ्टीन कह रहा है सुक्रोज का जल अपघटन है, ठीक है। जब सुक्रोज का जल अपघटन किया जाएगा तो क्या प्राप्त होगा? सुक्रोज का जल अपघटन है, क्या एस्ट्रीकरण कहते हैं, साबुनीकरण कहते हैं, प्रतीपन कहते हैं, या जल योजन कहते हैं, ठीक है।
ठीक, एस्ट्रीकरण नहीं कहेंगे क्योंकि एस्टर का फॉर्मेशन जहाँ पर होता है, जहाँ एस्टर निर्माण होता है वहाँ क्या होता है आपका एस्ट्रीकरण होता है, ठीक है। साबुनीकरण, जहाँ साबुन का निर्माण होता है वहाँ साबुनीकरण कहते हैं उस क्रिया को, ठीक है। कह रहा है जल अपघटन, जल योजन क्या होता है भाई, जल के साथ योग करना, तो जलयोजन हो जाएगा, तो ये तो है नहीं, ठीक है। तो ये सब क्रिया को क्या कहेंगे, ये आपका कहलाता है प्रतीपन। क्या कहलाता है, जल अपघटन किसका, सुक्रोज का जल अपघटन क्या कहलाता है आपका, प्रतीपन कहलाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका आंसर, आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कह रहा है प्रतीपन शर्करा है, क्या है, प्रतीपन शर्करा है, कैसी है, शर्करा का अध्रुवण है, अध्रुवण रूप है। दूसरा ग्लूकोज और फ्रक्टोज का समान आणविक मिश्रण है, ग्लूकोज और सुक्रोज का मिश्रण है, गन्ने की शर्करा के विभिन्न रूप हैं। कौन, शर्करा का प्रतीपन शर्करा है, क्या है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर कौन सा दे रखा, सिक्सटीन का आंसर आप करेंगे, ठीक है। तो क्या है ये आपको बताना है प्रतीपन। तो अभी हमने क्या देखा था ऊपर, ऊपर क्या था अभी, ब्रोमीन जल से क्रिया करने पर प्राप्त होगा क्या आपका ग्लूकोनिक अम्ल। फिफ्टीन में हमने देखा ग्लू सुक्रोज का जल अपघटन, तो क्या था प्रतीपन। अब प्रतीपन पूछ रहा है कि प्रतीपन शर्करा क्या है, तो भाई जब आप सुक्रोज का जल अपघटन कर दोगे, मान लो सुक्रोज का जल अपघटन कर दिए तो क्या मिला आपको, ग्लूकोज और फ्रक्टोज, ठीक है। क्या मिला, ग्लूकोज और फ्रक्टोज समान मात्रा में मिलेगा, ठीक है। और दोनों का आणविक भार भी कैसा होता है, सेम होता है। तो यही हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्रतीपन शर्करा क्या हो जाएगी भाई, ये हो जाएगा आपका ग्लूकोज और फ्रक्टोज का समान आणविक मिश्रण, ठीक है। क्या है, प्रतीपन शर्करा, ग्लूकोज और फ्रक्टोज का समान आणविक मिश्रण, ठीक है, जो कि क्या है आपका सुक्रोज का जल अपघटन कराने की क्रिया क्या कहलाती है, प्रतीपन कहलाती है, ठीक है। जब सुक्रोज का जल अपघटन कराते हैं तो हमें क्या मिलता है, ग्लूकोज मिलता है, फ्रक्टोज मिलता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आंसर आपका बी हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है, क्या कह रहा है, जब किसको, ग्लूकोज को, जब ग्लूकोज को फेहलिंग विलयन के साथ गर्म करते हैं तो प्राप्त होने वाला अवक्षेप है, ठीक है। क्या है आपका, प्रेसिपिटेट क्या होगा या अवक्षेप क्या होगा, ठीक है। जो आपका तली पर बैठ जाए वही क्या कहलाता है आपका, अवक्षेप कहलाता है, ठीक है। जो आपका तली पर बैठ जाए वो क्या कहलाता है आपका, अवक्षेप कहलाता है या प्रेसिपिटेट कहलाता है, जो ना घुले, ठीक है, और तली पर बैठ जाए। तो ऐसा कौन सा है, ठीक है, कब, जब ग्लूकोज को फेहलिंग विलयन के साथ में गर्म करेंगे तो प्राप्त होने वाला आपका अवक्षेप कौन है, ये आपको बताना है। क्या F E two O three है, या आपका सी यू टू ओ है, या सी यू ओ है, या C six H twelve O seven है, ठीक है। कोई एक आपका आंसर जो है यहाँ पर सही है, वो आपको बताना है क्या हो जाएगा, ठीक है। आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा है, सेवनटीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर करेंगे, कौन सा अवक्षेप है आपका, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए।
तो अगर हम बात करें फेहलिंग विलयन की, ठीक है, इतना देख लिया। चलो बात करें अगर हम फेहलिंग विलयन की, तो ये क्या करता है, फेहलिंग विलयन आपका एल्डिहाइड और कीटोन में जो है विभेद करता है, ठीक है, किसमें, एल्डिहाइड और कीटोन में जो है ये विभेद करता है, ठीक है, एल्डिहाइड और कीटोन में, ठीक है, और इसमें एल्डिहाइड और आपका कीटोन डिस्टिंग्विश करता है, क्या करता है, डिस्टिंग्विश करता है, किस किस के बीच में, एल्डिहाइड और कीटोन ग्रुप के बीच में, ठीक है, किसके बीच में, एल्डिहाइड और कीटोन के आपके जो फंक्शनल ग्रुप होते हैं, ठीक है, और बनाता क्या है आपका ग्लूको ग्लूकोनिक अम्ल बना लेता है, ठीक है, क्या बनाता है, ग्लूकोनिक अम्ल बनाता है। तो अवक्षेप की बात करेंगे क्या हो जाएगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा आपका अवक्षेप, चलिए आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो यहाँ पर अगर हम बात करें ग्लूकोनिक अम्ल की, तो ग्लूकोनिक अम्ल क्या होता है आपका C six H twelve O seven, ठीक है, क्या है आपका ग्लूकोनिक अम्ल है, जो कि आपका कब बनेगा, जब ग्लूकोज को फेलिंग विलयन के साथ में आप गर्म करेंगे, ठीक है, तो ये मिल जाएगा आपको क्या, ग्लूकोनिक अम्ल, ठीक है। <clears throat> ग्लूकोनिक अम्ल अभी हमने पढ़ा था, फार्मूला क्या होता है ग्लूकोनिक अम्ल का, सी डबल ओ एच और single bond C H O H का होल फोर और अगेन आपका क्या हो जाएगा सी डबल ओ एच, ठीक है, तो ये है आपका ग्लूकोनिक अम्ल, ठीक है, ये आपको मिल जाएगा अवक्षेप के रूप में। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी आंसर हो जाएगा C six H twelve O seven, ठीक है, ग्लूकोनिक अम्ल। क्वेश्चन नंबर एट्टीन कह रहा ग्लूकोज के ताजा बने विलयन के ध्रुवण घूर्णन में परिवर्तन को कहते हैं, ठीक है, ग्लूकोज का ताजा बना विलयन, ठीक है, कैसा है, ग्लूकोज का ताजा बना विलयन है, उसके ध्रुवण घूर्णन में परिवर्तन को कहते हैं। उसके ध्रुवण घूर्णन में जो आपको परिवर्तन देखने को मिलता है, वेरिएशंस देखने को मिलती है, उसको क्या कहते हैं ये बताना है, ठीक है। तो उसको क्या एपिमरीकरण कहते हैं, या परिवर्तित ध्रुवण घूर्णन कहते हैं, या विशिष्ट घूर्णन कहते हैं, या इनमें से कोई नहीं कहते हैं। तो कौन सा आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर एटीन का, चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा। तो भाई परिवर्ती जो परिवर्तन आता है आपका ध्रुवण घूर्णन में, उसे हम कहते हैं परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन। क्या कहते हैं, परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। कौन से में, ग्लूकोज के ताजा बने विलयन में आपको ध्रुवण घूर्णन में जो परिवर्तन होता है उसी को हम कहते हैं परिवर्ती ध्रुवण घूर्णन, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या कह रहा है, नाइनटीन को देखेंगे, ठीक है। नाइनटीन कह रहा है सांद्र नाइट्रिक अम्ल की क्रिया, ठीक है, सांद्र एच एन ओ थ्री, ठीक है, नाइट्रिक अम्ल की क्रिया सुक्रोज से कराने पर बनता है। जब आप सुक्रोज की अभिक्रिया किससे करा दोगे, सांद्र नाइट्रिक अम्ल से करा दोगे, तो आपको क्या मिलेगा ये पूछ रहा है, ठीक है। चलिए बात करेंगे कि क्या मिलेगा आपको सांद्र नाइट्रिक की अम्ल की क्रिया कराने पर, किसके साथ में, ग्लूकोज के साथ में कराने पर, तो आपको क्या मिलेगा ये आपने बताना है। क्या सी ओ और सी ओ टू मिलेगा, क्या सी डबल ओ एच का होल ट्वाइज और एच टू ओ मिलेगा, या आपका CO2 और SO2 मिलेगा, या आपका कार्बन और H2O मिलेगा। तो कोई एक ऐसा है जो कब मिलेगा, सांद्र नाइट्रिक की क्रिया किसके साथ में, सुक्रोज के साथ में करा देंगे तब आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए क्या मिलेगा आपको ये आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें किसकी, सुक्रोज की, ठीक है। तो सुक्रोज का फार्मूला क्या हो जाएगा आपका, सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह होता है, आपने पढ़ा होगा, सी ट्वेल्व एच ट्वेंटी टू और ओ इलेवन प्लस आपका क्या करना है, एच और एन ओ थ्री के साथ में रिएक्शन करा देना है, प्रोडक्ट आपका यहाँ बनेगा, ठीक है। तो इसमें हम जानते हैं कि इसमें हमें क्या मिलता है, इसमें आपको ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मेशन होता है। क्या बन जाता है अभी, ऑक्सैलिक एसिड, ठीक है। सी डबल ओ एच और सी डबल ओ एच, ये आपका हो जाता है ऑक्सैलिक एसिड। क्या हो जाएगा आपका, ऑक्सैलिक एसिड। ये बन गया आपका ऑक्सैलिक एसिड। अब बच क्या गया आपका, नाइट्रोजन बच गया, ठीक है। तो प्लस आपका NO2 भी बन जाएगा। क्या बन जाएगा, NO2 भी बन जाएगा जब नाइट्रोजन बचा हुआ है तो, ठीक है। और, और कह रहा भाई साथ में क्या बना हुआ है, जल बना हुआ है, तो भाई इस यहाँ पर कुछ मात्रा जो है H2O की भी बन जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हमको यहाँ से मिलती हैं। तो एक तो हमें क्या मिल रहा है, सी डबल ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है। ये आपका क्या लिखा है, सी डबल ओ एच और सिंगल बॉन्ड सी डबल ओ एच, यही तो लिखा है, तो ये मिल गया। प्लस आपका आप क्या बन रहा है, एच टू ओ भी बढ़ रहा है और एन ओ टू भी बढ़ रहा है। तो ये दो चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल रही हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑक्सैलिक एसिड और वाटर और नाइट्रोजन ऑक्साइड भी इसमें जो आपका बनता है, ठीक है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। तो ये चीज़ें आपकी बन जाती हैं। बाकी इनको बैलेंस कर लेना, यहाँ सिक्स लगा लेना और यहाँ आपका क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपके कितने हो जाएंगे, थर्टी सिक्स। और बाकी जो आपका एच टू ओ बचा हुआ है इसमें आपने मल्टीप्लाई कर देनी है, ठीक है। तो ये छः आपके क्या बन जाएंगे, ऑक्सैलिक एसिड बन जाएंगे, थर्टी सिक्स आपके एन ओ टू और बाकी आपके क्या बन गए, एच टू ओ बच गए, ठीक है। तो ये आंसर क्या हो गया आपका, बी आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की अगर हम बात करें, कह रहा है निम्न में कौन मोनोसैकेराइड है, ठीक है। मोनोसैकेराइड कौन है आपका, ये आपको बताना है। क्या सुक्रोज है, गैलेक्टोज है, माल्टोज है या लैक्टोज है। तो ये कैसा है जो क्या है आपका मोनोसैकेराइड, ठीक है, यानी कि एक यूनिट है किसी अणु की, वो आपको बताना है, ठीक है, किसी कार्बोहाइड्रेट की। तो मोनोसैकेराइड की बात करें तो यहाँ पर आपका मोनोसैकेराइड क्या हो जाएगा, ये आपने बताना है, ठीक है। चलिए हम जानते हैं सुक्रोज क्या होता है हमारा, डाइसैकेराइड, जल अपघटन पर क्या देता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज देता है, ठीक है। माल्टोज भी क्या होता है आपका, डाइसैकेराइड होता है, ठीक है। और लैक्टोज भी आपका क्या होता है, डाइसैकेराइड। तो बच क्या गया आपका, गैलेक्टोज, ठीक है। क्या बच गया आपका, गैलेक्टोज, ठीक है। ऊपर हमने सबसे पहले पढ़ा था फ्रक्टो ग्लूकोज और गैलेक्टोज, ठीक है। तो ये दोनों क्या है आपके मोनोसैकेराइड है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, we answer हो जाएगा कि गैलेक्टोज जो है हमारा कैसा है, मोनोसैकेराइड है, ठीक है। कैसा है? मोनोसैकेराइड, ठीक है। अगर गैलेक्टोज को एक और मिला दो तो क्या हो जाएगा? डाइसैकेराइड बन जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया? मोनोसैकेराइड आपका क्या हो गया? गैलेक्टोज हो गया, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक, चलिए और थोड़ा और पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है चीनी, जिसे केन शुगर कहते हैं, जल अपघटन पर देता है। चीनी का जब आप जल अपघटन करोगे या हाइड्रोलाइसिस करोगे तो क्या मिलेगा, ये आपको बताना है। क्या ग्लूकोज मिलता है या फ्रक्टोज मिलता है, ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज दोनों मिलते हैं, या डेक्सट्रोज मिलता है, ठीक है। क्या? डेक्सट्रोज, चीनी शुगर, ठीक है, केन शुगर या चीनी, इसी को हम क्या कहते हैं, यही आपका क्या कहलाता है, सुक्रोज के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? सुक्रोज के नाम से भी आपका जाना जाता है। तो भाई सुक्रोज का जब हम जल अपघटन करते हैं तो क्या मिलता है हमें? ग्लूकोज मिलता है और हमें फ्रक्टोज मिलता है। सुक्रोज का जल अपघटन करने पर फ्रुक्टोज और ग्लूकोज दोनों, तो क्या देगा ये आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। ग्लूकोज तथा फ्रक्टोज दोनों चीजें हमें मिलती हैं कब? चीनी या केन शुगर का जल अपघटन करने पर, ठीक है। तो चीनी को ही हम क्या कहते हैं? सुक्रोज कहते हैं, ठीक है। और सुक्रोज का जल अपघटन करने पर हम जानते हैं हमें क्या मिलता है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज जो है दोनों चीजें प्राप्त हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, स्टार्च बहुलक है। स्टार्च जो है बहुलक है, किसका बहुलक है? फ्रक्टोज का है या ग्लूकोज का है या ए व बी दोनों का है या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो स्टार्च जो बहुलक है, यानी कि स्टार्च आपका जो कार्बोहाइड्रेट है, जो पदार्थ है, वो कौन कौन से मोनोमर या एकलक इकाइयों से मिलकर बना हुआ है। इनमें से क्या फ्रक्टोज की एकलक इकाइयों से मिलकर बना हुआ है या केवल ग्लूकोज की या दोनों की, ग्लूकोज और फ्रक्टोज की। तो ये बताना है कि आपका जो फ्रक्टोज है वो बहुलक है, लेकिन किनका, फ्रक्टोज का या ग्लूकोज का या ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों का, ठीक है। तो आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का क्या हो जाएगा। चलिए तो अगर हम बात करें स्टार्च की बहुलक की, तो ये केवल आपका ग्लूकोज का बहुलक होता है। किसका होता है? ग्लूकोज का पॉलीमर होता है आपका स्टार्च। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, इनमें से कौन टॉलिन अभिकर्मक का जल अपघटन करता है? ऐसा कौन सा है जो टॉलिन रिएजेंट या टॉलिन अभिकर्मक का जल अपघटन करता है, ये आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का टॉलिन अभिकर्मक का जल अपघटन कौन करता है? क्या गन्ने की शर्करा करती है या स्टार्च करता है या ग्लूकोज करता है या उपर्युक्त सभी? तो कोई एक ऐसा है जो क्या करता है, टॉलन अभिकर्मक का अपचयन कर देता है, ठीक है। कौन करेगा ये आपको बताना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर क्या हो जाएगा? चलिए आंसर करेंगे। ग्लूकोज की बात करें, किसकी? ग्लूकोज। तो ये क्या करता है? टॉलन अभिकर्मक का अपचयन कर देता है। क्या कर देता है? टॉलन अभिकर्मक का रिडक्शन कर देता है। कौन? ग्लूकोज, ठीक है। 23 का आंसर याद रखना है सी, ग्लूकोज, ठीक है। क्या कर देता है? टॉलन अभिकर्मक का अपचयन कर देता है। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें, कह रहा है दालों में कितने प्रतिशत स्टार्च पाया जाता है, ठीक है। जो दालें होती हैं उनमें आपका स्टार्च जो कार्बोहाइड्रेट है वो कितने परसेंट पाया जाता है? क्या 20% पाया जाता है या 40% पाया जाता है, क्या 60%, क्या आपका 80%? तो परसेंटेज बतानी है कितना पाया जाता है स्टार्च आपका दालों में, ये आपको जो है आंसर बताना है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्या हो जाएगा। तो स्टार्च की अगर हम बात करें किसमें, दालों में, तो पाया जाता है फोर्टी परसेंट। कितना परसेंट? फोर्टी परसेंट आपका स्टार्च जो है दालों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 25, कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति के साधन हैं, ठीक है। इनमें से आपका ऐसा कौन सा सब्जी है या फल है जिनसे आपको कार्बोहाइड्रेट मिलता है? क्या आलू से मिलता है या अरबी से मिलता है या जिमीकंद से मिलता है या ये सभी से मिलता है? तो इनमें से कहाँ से आपको कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा मिलता है या कार्बोहाइड्रेट मुख्यतः मिलता है किन से, ये आपको बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका 25, ठीक है। तो क्या केवल आलू से मिलता है या केवल अरबी से मिलता है या केवल जिमीकंद से या इन सभी से, ठीक है। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 25 की अगर हम बात करें तो जो कार्बोहाइड्रेट है आपका, इसका काम क्या होता है भाई? तुरंत ऊर्जा प्रदान करना। क्या करना? एनर्जी प्रदान करना। तो ये जो है आपका सभी से हमें मिलता है, ठीक है। किससे मिलता है? अरबी से भी मिल जाएगा, आलू से भी, जिमीकंद से भी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी। तो इन सभी से हमें क्या मिलता है? कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। ये सभी क्या है? कार्बोहाइड्रेट के सोर्स हैं या स्रोत हैं, ठीक है। इन सभी से हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है। तो यहाँ तक केवल हमने 25 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम 26 से लेकर आगे पढ़ेंगे, ठीक है, 30 35 40 जो भी है। तो उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन जो हमने डिस्कस किए हैं एक से लेकर 25 तक फर्स्ट यूनिट के आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। इस बार सभी परीक्षाएं आपकी ऑब्जेक्टिव मोड में रहने वाली हैं, ठीक है। BSc 2nd semester की हम बात कर रहे हैं, तो अच्छे से इनको आपको पढ़ लेना है। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बन रही है हमारे साथ। तब तक के लिए thanks for watching and share the video.